दोस्तों C लैंग्वेज के इस चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम समझेंगे one of the important topic of C, union. Union एक one of the important topic है जो कि इंटरव्यू में भी कई बार कंसिडर किया जाता है और साथ ही ये कंफ्यूजेबल टॉपिक है क्योंकि ये ज्यादातर students को कंफ्यूज करता है। अब आज के इस वीडियो में हम इससे रिलेटेड कई टर्म्स को समझेंगे, जैसे कि Union क्या है, इसका role play क्या है, साथ ही यहाँ पे हम बात करें कि जो Structure और Union है उन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्योंकि आपको पता है कि जो Structure का चैप्टर है उसी के एंड टर्म में Union आता है और मैक्सिमम लोग क्लियर नहीं हो पाते कि इन दोनों में क्या मेन डिफरेंस है। और ये सभी चीजों को प्रैक्टिकली मैं आपको क्लियर करूंगा टर्बो सी पे, तो हम इसका प्रॉपर प्रैक्टिकल भी करेंगे टर्बो सी पर। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि I am sure कि इस वीडियो को देखने के बाद ये जो कॉन्सेप्ट है Union का ये आपको क्लियर हो जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, अगर ये वीडियो अच्छी नहीं लगे तो इस वीडियो को डिसलाइक करना। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से कि Union क्या है। देखिए नॉर्मली यहाँ पे अगर आप इसका डेफिनेशन पढ़ोगे तो ये आपको बताएगा कि union is a user defined data type as like structure. जैसे आपने Structure का चैप्टर पढ़ लिया होगा अभी, उसके बाद ही आप Union पढ़ोगे। तो Structure जैसे आप यूज करते हो, Structure क्या है, एक आपके थ्रू बनाया हुआ डेटा टाइप है। आपने कोई भी एक डेटा टाइप बनाया स्टूडेंट का या फिर किसी और का, और उसमें मल्टीपल डेटा टाइप्स को आप यूज करते हो, राइट। तो बेसिकली जो Union है वो Structure की तरह ही एक डेटा टाइप है जो कि आप बनाते हो। इतना पॉइंट क्लियर, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, but it represent different role play than structure. लेकिन अगर हम बात करें Union की तो Structure के कंपैरिजन में इसका डिफरेंट Role play है। मतलब ये भी यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, यू भी ये भी यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। जो काम इससे होगा वही काम इससे भी होगा, लेकिन इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। अब वो क्या है, वो डिफरेंस है कि because it does not take extra memory space like structure. Point समझ रहे हो? अगर हम C लैंग्वेज की बात करें और अगर इसके लेक्चर्स आप देखते हो तो आपने मल्टीपल टाइम देखा होगा कि ज्यादातर बात होती है मेमोरी एलोकेशन या फिर मेमोरी स्पेस की, सुना होगा ये टर्म। तो अगर हम Union की बात करें तो वो Structure के मुकाबले मेमोरी स्पेस कम लेता है, एक्स्ट्रा मेमोरी स्पेस नहीं लेता। ये मेन फायदा होता है Union यूज करने का। पॉइंट समझ में आ रहा है? अगर मैं बात करूं Structure हम यूज कर रहे हैं और Structure में हमारा जो साइज वो बहुत ज्यादा है, बहुत सारे डेटा टाइप यूज कर लिए मैंने, उसमें बहुत ज्यादा हमारा मेमोरी कंजप्शन हो रहा है। लेकिन अगर उसी की जगह आप Union यूज करोगे तो जितने की आपको जरूरत है सिर्फ उतना ही मेमोरी स्पेस यूज होगा। अब ये चीज थ्योरिकल उतनी अच्छे से क्लियर नहीं होगी, इसे प्रैक्टिकली मैं समझाता हूँ तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। देखो नॉर्मली अगर मैं आपसे बात करूं तो हमारे कुछ प्री डिफाइंड डेटा टाइप होते हैं, जैसे कि एक हो गया इंट, कैर, फ्लोट, डबल। ये चार मेनली होते हैं जो आपको स्टार्टिंग में C लैंग्वेज में बताया जाता है, राइट। और ये भी बताया जाता है कि इन सब के अलग अलग साइज होते हैं। जैसे कहा जाता है कि अगर आप कैर के अंदर कोई भी डेटा स्टोर करते हो तो उसका साइज होता है एक बाइट का।
अगर हम इंट में इस डेटा स्टोर करते हैं तो वहां पे साइज होता है दो बाइट का। अगर हम फ्लॉट में स्टोर करते हैं तो चार बाइट का, और डबल में स्टोर करते हैं तो आठ बाइट का। अगर ये चीज आपने नहीं पढ़ी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं प्रैक्टिकली आपको समझा देता हूँ, ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नॉर्मली देखो अभी हम टर्बो सी पे हैं और यहाँ पे एक बड़ा ही सिंपल सा कोड लिखा हुआ है, कुछ नहीं है इसमें। ये फॉर्मेट हो गया, hash include studio conio void main, ये चीजें हैं, क्लियर स्क्रीन गेट सी एच। यहाँ दो ही मेन चीजें जो मैंने लिखी है। एक है कि हमने एक वेरिएबल लिया ए, जो कि इंट डेटा टाइप है। इंट किस लिए यूज होता है? इंटीजर वैल्यूज के लिए, पता ही है आपको। और प्रिंटफ की मदद से मैं साइज निकाल रहा हूं इसका। अब ये साइज कैसे निकालते हैं, यहाँ पे एक कीवर्ड होता है जो आपने पढ़ा होगा, वो होता है साइज ऑफ, याद होगा आपको, पढ़ा होगा आपने। तो ये चीज मैंने लिखी और अभी मैं F9 करता हूं तो प्रोग्राम सक्सेस बता रहा है, और हम कंट्रोल F9 करते हैं तो ये मुझे बता रहा है साइज ऑफ डेटा टू। मतलब अगर आपने इंटीजर में कोई वैल्यू स्टोर करी है तो उसका जो डेटा साइज है वो कितना है, दो, दो बाइट का है। और यहाँ पे अगर मैं इंट हटा दूं, मैं लिख दूं यहाँ पे फ्लॉट, ठीक है, फ्लॉट लिखा, कंट्रोल F9 किया तो इसका साइज कितना बता रहा है, चार। और इसी की जगह अगर मैं यहाँ पे यूज करता हूँ डबल, डबल भी एक डेटा टाइप होता है, तो कंट्रोल F9 किया तो इसका साइज आ गया एट। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने जो आपको ये चीज समझाई कि इंट में कोई डेटा स्टोर हो रहा है दो, कैर में एक, फ्लॉट में चार, डबल में आठ। तो अलग अलग डेटा टाइप में क्या होता है, अलग अलग साइज यहाँ पे आता है, किसी में दो, किसी में चार, किसी में आठ, राइट। अब यहाँ पे Structure को समझो, Structure क्या है, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, जिसके अंदर आप मल्टीपल डेटा टाइप लेते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं आप प्रैक्टिकली आपको क्लियर करता हूँ। जैसे कि नॉर्मली यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया, ये हो गया Structure. इस तरीके से आप Structure बनाते हो कि हमने एक Structure ले लिया स्टूडेंट का और उसमें हमने इंट का जो डेटा टाइप है वो यूज कर लिया, वाई का डेटा टाइप यूज कर लिया, फ्लॉट का डेटा टाइप यूज कर लिया, नाम लेना है तो केयर का डेटा टाइप ले लेते हो। तो आप अलग अलग डेटा टाइप लेते हो ना। तो अगर आप Structure में डेटा टाइप ले रहे हो तो वो हर एक डेटा टाइप का साइज प्लस प्लस होते जाएगा, मतलब सबका साइज वो जुड़ता जाएगा। देखो कैसे, जैसे कि यहाँ पे ये जो Structure है, मैं इस पूरे को भी डिलीट कर रहा हूँ, मैं आपको समझाने के लिए इसे हटा रहा हूँ यहाँ पे। तो ये हमने हटाया, आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, मैं भी बेस टू बेस दोबारा आपको क्लियर करूंगा, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, बस समझना है चीजों को, कोई भी एक स्टफ नहीं है यहाँ पे। अब यहाँ पे नोटिस करो मैंने किया क्या है, एक ये Structure बनाया हमने छोटा सा, ये Structure है, स्टूडेंट है, तीन इसमें हमने डेटा टाइप लिए कि एक वैल्यू x के लिए स्टोर हो रहा है, y के लिए स्टोर हो रहा है, z के लिए। अगर आप इसमें कंफ्यूज हो तो मैं आपके जैसे प्रैक्टिकल है वैसे यहाँ पे लिख देता हूँ, जैसे कि यहाँ आईडी हो गया, यहाँ पे ये हो गया रोल नंबर, ठीक है, और यहाँ मैंने डाल दिया परसेंटेज। इस तरीके से तो समझ रहे हो आप, ठीक है। तो ये चीज हो गई, इस तरीके से आपने Structure बनाया होगा। अब यहाँ पे नोटिस करो, अभी मैंने क्या दिखाया कि इंट में कोई वैल्यू स्टोर होगी तो दो बाइट का साइज होगा, इंट में कोई वैल्यू स्टोर हुई दो, फ्लॉट में कोई स्टोर हुई चार, राइट। अब अगर मैं इसका साइज चेक करूं कि ये जो Structure मैंने बनाया उसका साइज कितना है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, मैंने ये डिक्लेयर कर दिया यहाँ पे सिंपली, ठीक है। और ये करने के बाद हम यहाँ पे इसका साइज निकाल लेते हैं। ये देखो सिंपली मैंने वही किया, तो कंट्रोल F9 करते हैं हम, और यहाँ पे एरर बता रहा है, मैं देखूं क्या एरर है, तो डिक्लेरेशन मिसिंग है। तो यहाँ पे मैंने क्या गड़बड़ करी है कि यहाँ मुझे ये स्पेस देना पड़ेगा, मैंने दिया नहीं था। कंट्रोल एफ नाइन करते हैं, साइज कितना बता रहा है, आठ। कैसे, दो हो गया इस वाले इंट का साइज, दो हो गया इसका साइज और चार हो गया इसका साइज, आठ का साइज लिया। लेकिन अगर इसी की जगह मैं ये कीवर्ड चेंज कर दूं, ध्यान देना दोस्तों, मैं कीवर्ड चेंज कर दूं, यहाँ पे मैंने ले लिया Union, पहले Structure था अभी Union कर दिया, अब मैंने Union किया है और यहाँ पे भी हम इसका डिक्लेरेशन चेंज कर देते हैं और ये मैंने ले लिया Union. तो पहले Structure में था, अभी Union में क्या, बस इतना फर्क किया है। और कंट्रोल एफ नाइन करेंगे, साइज आ रहा है चार, कितना आ रहा है चार, पहले में आठ आ रहा था, वही सब कुछ है, इसमें भी वही सब कुछ है, पहले में आठ आ रहा था, इसमें चार। तो एक्चुअल में क्या होता है कि अगर हम Union की बात करें तो उसमें जो सबसे बड़ा वाला डेटा टाइप होगा, सबसे बड़ा वाला, जैसे इसमें सबसे बड़ा क्या है, फ्लोट है, तो वो सिर्फ उसी का ही साइज लेगा। मतलब मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या होता है, जैसे मान लो कि इसमें पांच छह चीजें हम यूज कर रहे हैं और हमें सिर्फ यूज करनी है एक ही चीज है Union में, जैसे कि इसमें इंट भी, आईडी भी हो गया, रोल नंबर भी हो गया, फ्लोट भी हो गया, काफी कुछ है, मुझे यूज करनी है सिर्फ एक ही चीज है। तो एक हाईएस्ट जो उसमें डेटा टाइप लिया है उसका साइज ये ले लेता है और उसके हिसाब से वो कम से कम जो स्टोरेज है मेमोरी का वो लेता है। तो इसीलिए Union को कंसीडर किया जाता है। अगर हम Structure और Union का कंपैरिजन करें तो Structure में जितने भी डेटा टाइप यूज करोगे वो सबका मेमोरी एड ऑन करेगा, सबका। लेकिन Union में ऐसा नहीं है, Union में सिर्फ एक मैक्सिमम वो लेगा डेटा टाइप का साइज और बाकियों का वो काउंट नहीं करता। तो यही इसका एक बेनिफिट होता है। तो समझ में आया पॉइंट कि अगर हम Structure की बात करें वो जो मेमोरी का स्पेस है वो ज्यादा लेता है, अगर हम Union की बात करें तो मेमोरी का स्पेस कम लेता है। और यहाँ पे मेमोरी चेक करने के लिए हमने क्या कीवर्ड यूज किया है, साइज ऑफ। ये आपने पढ़ा होगा, आई होप पढ़ा ही होगा बुक में, स्टार्टिंग में ही है ये टर्म। तो आई होप कि अब आपको क्लियर हो गया होगा Union क्या है, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जो कि आप बनाते हो, बिल्कुल Structure की तरह, जैसे आपने Structure बनाया वैसे आपने Union बनाया। यहाँ पे Union का सबसे बड़ा Role play क्या है कि ये मेमोरी स्पेस कम लेता है अगर हम कंपेयर करें Structure से तो। तो ये इसका प्लस पॉइंट है जिसके लिए Union को कई बार इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है कि भाई Structure और Union में क्या डिफरेंस है, Union का क्या प्लस पॉइंट है। तो Union का प्लस पॉइंट है उसका memory space. So I hope कि अब आपको क्लियर हो गया होगा कि Structure Vs Union में क्या कॉन्सेप्ट है और क्या चीजें होती है, वो आपको प्रॉपर क्लियर हो गई हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, नहीं अच्छी लगी तो वीडियो को डिसलाइक करें और साथ ही मुझे एक फीडबैक दें। Thank you.